Hello everyone, food from home में आपका स्वागत है। आज हम लेके आए हैं Dhaba style fry dal tadka. तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं। हमने यहाँ एक कटोरी अरहर की दाल ले लिया है। इसे अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे। इसे तुअर दाल भी कहते हैं। इसे वॉश करने के लिए एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल ले लेंगे। इसमें दाल डाल देते हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से हाथों से मसलते हुए वॉश कर लेंगे। गंदे पानी को निकाल देते हैं। अब इसमें हम पानी डाल के आधे घंटे के लिए रख देंगे, जिससे ये अच्छे से फूल जाए। आधा घंटा हो गया है। दाल को कुक करने के लिए प्रेशर कुकर लेंगे और इसमें हम दाल डाल देते हैं। दो गिलास पानी लेंगे। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच देसी घी। प्रेशर कुकर का लिड लगा देते हैं, ऐसे गैस पे चढ़ा देंगे। फ्लेम हम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पे दो सीटी आने तक का वेट करेंगे। दो सीटी हो गया है, फ्लेम को हम लो कर देंगे। लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक कुक करेंगे। पाँच मिनट हो गया है, फ्लेम को ऑफ कर देते हैं, इसे साइड में रख देते हैं। चलते हैं दाल को फ्राई करने। दाल फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई लेंगे, दो चम्मच देसी घी, आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी मेल्ट हो चुका है, आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, टू पिंच हींग। इसे भून लेते हैं। फ्लेम हम लो रखेंगे। आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड करेंगे, इसे भी भून लेंगे।
तीन से चार लहसुन की कलियाँ बारीक चॉप करके ले लिया है। इसे भी गोल्डन कर लेंगे। अब इस स्टेज पे हम प्याज ऐड करेंगे। हमने यहाँ एक प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है। इसे अच्छे से चला लेते हैं। अब इसमें हम एक मिर्चे को बीच से कट लगा के ले लिया है, इसे ऐड कर देंगे। बीच बीच में चलाते हुए प्याज को हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कुछ सेकंड तक इसे भून लेंगे। अब इस स्टेज पे हम टमाटर ऐड करेंगे। हमने यहाँ एक टमाटर को बारीक चॉप करके ले लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक हमें सावधानी से ऐड करना है क्योंकि हमने दाल को कुक करते समय नमक ऐड किया था। लिड लगा देते हैं। बीच बीच में इसे चेक करते रहेंगे। टमाटर जब तक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इसे हम कुक करेंगे। फिर इसे चेक कर लेते हैं। टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम दाल ऐड करेंगे। ये देखिए, दाल बिल्कुल कुक हो चुका है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसे ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें टू टेबल स्पून हरा धनिया ऐड कर लेंगे। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक उबाल आने देते हैं। तीन मिनट हो गया है, अब इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। चलते हैं, अब तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़का बनाने के लिए एक तड़का पैन लेंगे और उसमें हम चार चम्मच देसी घी ले लेंगे।
घी गरम हो चुका है, आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। दो से तीन लहसुन की कलियाँ को हमने बारीक चॉप करके ले लिया है, उसे गोल्डन कर लेते हैं। गोल्डन हो गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। दो लाल मिर्च, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। अब इसको हम दाल के ऊपर डाल देते हैं। ये देखिए, ढाबा स्टाइल फ्राई दाल तड़का तैयार है। हरे धनिए से गार्निश कर लेंगे। ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.